Hello friends, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का pkeducationcore पर। आज हम बात करेंगे uttar pradesh के बारे में, या फिर यूं कहें uttar pradesh की जीके के बारे में और भौगोलिक दशाएं। वहां पर कैसी भौगोलिक दशाएं हैं, क्या-क्या चीज़ें हैं, कौन से ज़िले किस किस राज्य से सब सर्वाधिक टच करते हैं, किस किस से ये बाउंड्री साझा करता है, कौन कौन से राज्यों से अपनी बाउंड्रीज को साझा करता है, कितने ज़िले हैं, सबसे बड़ा ज़िला कौन सा है, सबसे छोटा ज़िला कौन सा है, कौन सा ज़िला सबसे उत्तरी है, कौन सा सबसे दक्षिणी है, कौन सा पूर्वी है और कौन सा पश्चिमी है। इसकी सारे भौगोलिक दशाएं, सारी दिशाओं को हम आज डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो को लास्ट तक अवश्य देखें। यहाँ से एग्जाम में बहुत बार और बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कई बार जब आप UPPSC का पेपर देखते हैं और उसमें आप जब क्वेश्चन देखते हैं आपको लगता है शायद क्वेश्चन प्रॉपर ज्योग्राफी से पूछा गया है, लेकिन वो यूपी स्पेशल क्वेश्चंस होते हैं और कम से कम पाँच से छः क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। तो इनको समझने के लिए आपको यूपी का मैप समझना बहुत ज़रूरी है। मैप से चीज़ें बहुत आसानी से याद हो जाती हैं। अगर आप बात करें, आपको एकदम फैक्ट से आप देखेंगे तो उतना आप नहीं समझ पाएंगे, लेकिन अगर जैसे फॉर एग्जांपल मैं बात करूं कि नेपाल से अपनी यूपी अपनी बाउंड्री को साझा कर रहा है, ठीक है, और कितने ज़िले हैं जो आ, नेपाल से लग रहे हैं, तो अगर मैं आपको बोलूँ, देखिए आपको खुद ही दिख रहा है, ये वाली पूरी जो सीमा है वो नेपाल की दिखाई दे रही है। तो ये सीमा के अंदर कौन-कौन से आ रहे हैं देखेंगे, महाराजगंज आ रहा है और एक ये वाला एरिया है, और बलरामपुर है, श्रावस्ती है, बहराइच है, लखीमपुर खीरी है और पीलीभीत है। तो ये देखिए कितने सारे ज़िले, इस तरीके से अगर आप बात करें तो कितने ज़िले हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात ज़िले हैं जो किससे बाउंड्री साझा कर रहे हैं, ये कर रहे हैं नेपाल, नेपाल के साथ। तो देखिए सिद्धार्थनगर हो गया और ये महाराजगंज हो गया, बलरामपुर हो गया, श्रावस्ती हो गया, बहराइच हो गया, लखीमपुर खीरी हो गया और पीलीभीत हो गया। पीलीभीत सबसे लास्ट में इधर की तरफ बाउंड्री साझा कर रहा है और ये महाराजगंज इधर की तरफ बाउंड्री साझा कर रहा है। देखिए ये सारे पॉइंट्स बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं, एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चंस बनते हैं और पूछे जाते हैं। अब मैं अगर बात करूँ कि इसका अक्षांशीय और देशांतरी विस्तार क्या है, तो देखिए सबसे पहले थोड़ा सा समझ लेते हैं। वैसे तो सभी को पता ही होगा, लेकिन फिर भी एक बार देख लेते हैं कि ग्लोब पर क्या सिचुएशन होती है। ये जीरो डिग्री वाली लाइन होती है और ये होती है वन एट्टी वाली। अगर आप ऊपर की तरफ बढ़ते हैं तो ये नॉर्थ डिग्री, और ये अगर नीचे की तरफ आते हैं तो ये नीचे की तरफ आते हैं तो साउथ है, ठीक है। अगर आप इधर की तरफ जाते हैं तो ये ईस्ट है और इधर की तरफ अगर आते हैं तो ये वेस्ट है। ग्लोब पर ये सारी चीज़ें पता है आपको। ये वाली जो लाइंस होती हैं इनको हम क्या कहते हैं, इनको कहते हैं हम अक्षांश। ये कौन सी लाइन होती है, ये होती है अक्षांश। और अगर इसी पर हम बात करें जो ये वाली लाइंस होती हैं, ये वाली लाइन कौन सी होती हैं, ये होती हैं देशांतर लाइन, जिन्हें हम क्या कहते हैं, ये देशांतर लाइन होती हैं, इन्हें हम लॉन्गिट्यूड कहते हैं, इन्हें क्या कहते हैं, लैटिट्यूड कहते हैं। अब इसकी जो उत्तर प्रदेश है, पूरा भारत ही, ग्लोब हमेशा क्या है, ग्लोब दो भागों में बटा हुआ है, एक नॉर्थ है ये और ये वाला कौन सा है, साउथ है। तो कुछ देश जो हैं वो ऊपर की तरफ यानी कि नॉर्थ में है और कुछ देश जो हैं वो साउथ में है। तो ग्लोब जिस तरीके से बटा हुआ है, यूपी की स्थिति की अगर हम बात करें, इवन भारत की भी बात करते हैं तो भारत कैसे है, भारत उत्तरी गोलार्ध में है। अब भारत उत्तरी गोलार्ध में है, यूपी भी उत्तरी गोलार्ध में ही होगा, जाहिर सी बात है, उसका हिस्सा है। तो अब अगर बात करते हैं तो ग्लोब पर इसकी सिचुएशन देखते हैं तो किस किस कितना विस्तार है। अगर मैं बात करूं कि जो ग्लोब पर रेखाएं हैं उनके हिसाब से अगर मैं विस्तार की बात करती हूँ तो अक्षांशीय विस्तार की अगर मैं बात करूं तो कितना है, 24 डिग्री 30 नॉर्थ से लेकर कितना है, 30 डिग्री 52 तक, ठीक है। ये वाली रेखाओं के हिसाब से अगर मैं बात करती हूँ, और अगर मैं इस विस्तार की बात करती हूँ तो ये विस्तार कितना होगा, ये विस्तार है 77 डिग्री 49 ईस्ट से कितना है ये, ये था नॉर्थ और ये, ये नॉर्थ में था, और ये कितना है, ये हो जाएगा आपका 84 डिग्री 38, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ये समझ में आ रही कि ये अभी पूरा आपको एक रफली मैंने आइडिया दिया है, अभी नीचे सारा लिखा हुआ है, आपको समझ में आ जाएगा। तो इसके देशांतर और अक्षांशीय हमने स्थिति को जाना कि ग्लोब पर किस तरीके से है, किस जगह है ग्लोब पर, आपको ये बात समझ में आ गई। एक बार फिर से देख लेते हैं थोड़ा सा। ये ग्लोब है, अगर ग्लोब में आप बात करें तो ये वाला इस, इस तरफ की स्थिति में आपका यूपी है, और क्योंकि ये भारत का ही पार्ट है तो ये भारत की जो सिचुएशन है उसी के अकॉर्डिंग है। अब देखते हैं इसके बारे में थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं और फैक्ट्स देखते हैं। एक ये इमेज है जो गंगा के मैदान है, गंगा के मैदान को दिखा रही है। उत्तर प्रदेश की भौगोलिक स्थिति की अगर हम चर्चा करें तो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण इसमें क्या आता है, मैंने बताया आपको कि लैटिट्यूड एक्सटेंशन इसका क्या है, 24 डिग्री 30 नॉर्थ से लेकर कितना है, 30 डिग्री बावन नॉर्थ तक। और देशांतरीय विस्तार की अगर बात करते हैं तो लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंशन 77 डिग्री 49 ई से 84 डिग्री 38, ये एग्जाम में पूछा गया है और पूछा जाता है, इसलिए आपको इसका विस्तार पता होना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है। अगर एरिया की बात करते हैं कि यूपी का एरिया कितना है तो 2,40,928 वर्ग किलोमीटर है। इसका एरिया देखिए कितना, ये सारे के सारे पॉइंट्स बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। इस वीडियो में मैंने जितने भी पॉइंट्स डाले हैं वो पूरे के पूरे एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हैं। उत्तर प्रदेश भारत के उत्तर पूर्वी भाग में स्थित है। आपको ग्लोब पर मैंने बता दिया कि उत्तर पूर्वी भाग में स्थित है। प्रदेश के उत्तरी तथा पूर्वी भाग की तरफ पहाड़ तथा पश्चिमी तथा मध्य मैदान, जो मध्य भाग है उसमें मैदान है। उत्तर प्रदेश को मुख्यतः तीन क्षेत्रों में विभाजित किया जा सकता है। जो इसका ऊपर का भाग है, अगर आप मैप में देखेंगे, अभी दिखाएंगे आपको, हिमाचल वगैरह, ये क्या है, पहाड़ी एरिया की तरफ है। फिर बीच में मध्य में जो मैदान है, तो इसको तीन भागों में बांटा गया है।
उत्तर में हिमालय का मैदान, उसको देखते हैं। यह क्षेत्र बहुत ही ऊंचा नीचा और प्रतिकूल भूभाग है। अब यह उत्तरांचल के अंतर्गत आता है। किसके अंतर्गत? उत्तरांचल के अंतर्गत आने लगा। इस क्षेत्र की स्थलाकृति बदलाव बदलाव युक्त है। समुद्र तल से इसकी ऊंचाई 300 से लेकर कितनी है? 5000 मीटर तक तथा ढलान 150 से लेकर 600 मीटर किलोमीटर तक है। मध्य में गंगा के मैदान की अगर बात करें तो यह क्षेत्र अत्यंत ही उपजाऊ जलोढ़ मिट्टी, सबसे ज़्यादा उपजाऊ मिट्टी होती है। जलोढ़ मिट्टी के लिए कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछे भी जाते हैं। का क्षेत्र, इसकी स्थलाकृति सपाट है और इस क्षेत्र में अनेक तालाब और झीलें भी हैं, झीलें और नदियां हैं। दक्षिण का विंध्याचल क्षेत्र, यह एक पठारी क्षेत्र है तथा इसकी स्थलाकृति पहाड़ों, मैदानों और घाटियों से घिरी हुई है। इस क्षेत्र में पानी कम और इस मात्रा में उपलब्ध है, पानी कम मात्रा में उपलब्ध है। अब जरा ऊपर एक बार मैप की तरफ चलते हैं और देख लेते हैं ये कौन-कौन से क्षेत्र की मैंने बात करी। देखिए, इसमें अगर ये वाला एरिया जो बात करते हैं, जो उत्तराखंड या उत्तरांचल वाला है, इसमें अगर बात करें तो इसके में मध्य गंगा, ये मैदानी भाग बताया, ये बीच वाला जो बताया मैंने आपको मैदानी भाग के बारे में बताया। ये वाला जो एरिया है ये पहाड़ी एरिया है और ये कौन सा एरिया है, ये मध्य में आता है। और ये झांसी बुंदेलखंड वाला एरिया जहाँ पर बताया जा रहा है, अक्सर कर आप देखते होंगे न्यूज़ में या जब बारिश नहीं होती है यहाँ पर फसलें, क्योंकि यहाँ पर पानी बहुत कम मात्रा में होता है तो बारिश भी कम होती है और सूखे के कारण कई बार फसलें बेकार हो जाती हैं। तो ये तीन क्षेत्रों में से बांटा जा सकता है। पहला ये हो गया, दूसरा मध्य हो गया और तीसरा आपका विंध्य हो, विंध्य हो गया। इसको ये हिमालयी क्षेत्र के उसमें आता है क्योंकि यहाँ पर उत्तराखंड, हिमाचल ये सारे राज्य हैं, ये सारे के सारे किसके अंतर्गत आते हैं, हिमालयी क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। तो इस तरीके से इसका तीन रूपों में विस्तार है। अब देखते हैं विस्तार के बाद कहाँ पर थे हम, तो ये तीनों मैंने आपको विस्तार बताए। अब देखते हैं कि बाउंड्री किस किस से साझा करता है। बाउंड्री साझा करने के लिए फिर से हम आपको मैप की तरफ ले जाएंगे और एक बार देखेंगे। देखिए, अगर बात करी जाए आपसे कितने राज्यों से बाउंड्री साझा करता है, ठीक है, या फिर कितने राज्य संघ शासित क्षेत्र सभी को मिलाया जाए तब बाउंड्री साझा करने की बात करी जाए, या फिर देश भी उसमें मिला हो, किस देश से बाउंड्री साझा करता है। क्वेश्चन सारे अलग-अलग हैं, बहुत ध्यान से समझने की ज़रूरत है। तो अगर बात करें कितने राज्य बाउंड्री साझा करते हैं, तो शुरुआत करते हैं। देखिए, पहला राज्य हो गया उत्तराखंड, ठीक है, दूसरा राज्य हो गया हिमाचल प्रदेश, पहला राज्य हो गया उत्तराखंड, दूसरा हो गया हिमाचल प्रदेश, तीसरा हो गया हरियाणा, ठीक है, चौथा हो गया आपका राजस्थान, ठीक है, अब चौथा राजस्थान हो गया, पांचवा हो गया आपका मध्य प्रदेश, कौन सा हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, और छठवां हो गया छत्तीसगढ़, और सातवां हो गया झारखंड, और आठवां हो गया बिहार। तो कितने राज्यों से बाउंड्री साझा करता है? तो अगर हम बात करेंगे तो आठ राज्यों से बाउंड्री को ये साझा करता है। कितने राज्यों से? आठ राज्यों से। अगर राज्य और संघ शासित की अगर बात कर देते हैं तो क्या बात करेंगे, तो फिर दिल्ली से भी बाउंड्री ये साझा करता है। दिल्ली क्या है? एक संघ शासित क्षेत्र है, तो ये दिल्ली से भी बाउंड्री को साझा करता है। तो इस तरीके से नाइन हो जाएंगे, तब फिर एट नहीं रहेंगे, फिर नाइन हो जाएंगे। और एक देश है जिससे बाउंड्री साझा करता है, वो है नेपाल। कौन सा देश है? नेपाल है, जिससे यूपी अपनी बाउंड्रीज को साझा करता है और यूपी के सात जिले नेपाल से लगे हुए हैं। तो मैप के थ्रू मुझे लग रहा है आपको ये चीज़ें समझ में आई होंगी। अब आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कौन सा पॉइंट पे थे हम। तो मैंने आपको बता दिया कि कितनी से अपनी बाउंड्री को ये साझा करता है। तो आठ राज्यों से, अब यहाँ पर देख लेते हैं, लिखे हुए हैं सारे, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड और बिहार, इन राज्यों से वो घिरा हुआ है। प्रदेश की जलवायु मुख्य रूप से उष्णकटिबंधीय मतलब ट्रॉपिकल मानसूनी यहाँ की जलवायु है, परंतु समुद्र तल से ऊंचाई बदलने के साथ इसमें परिवर्तन होता है। uttar pradesh uttar pradesh को दो विशिष्ट भौगोलिक क्षेत्रों, गंगा के मध्यवर्ती मैदान, कौन से दो क्षेत्रों की अगर बात करें तो गंगा के मध्यवर्ती मैदान और दक्षिण उच्च उच्च भूमि में बांटा जा सकता है। प्रदेश के कुल क्षेत्रफल का लगभग 90 प्रतिशत हिस्सा गंगा के मैदान में ही है। यहाँ पर यही कारण है कि बहुत ज़्यादा घनी आबादी भी है। देखिए, घनी आबादी कहाँ होती है? जहाँ पर सिंचाई की, पानी की सुविधाएं आसानी से होंगी, वहाँ पर लोग कृषि कार्यों में संलग्न होंगे, तो वहाँ पर जनता ज़्यादातर निवास करती है। तो यही कारण है कि यहाँ पर जो ज़्यादातर क्षेत्र है, नब्बे प्रतिशत क्षेत्र जो है गंगा के मैदान का ही हिस्सा है। और यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर बहुत आसानी से खेती और किसानी की जा सकती है, कृषि कार्यों में लोग यहाँ पर लगे हुए हैं, इसीलिए यहाँ पर जनसंख्या ज़्यादा थी। मैदान अधिकांशतः भाग आप देखेंगे गंगा व उसकी सहायक नदियों के द्वारा लाए गए जलोढ़ अवसादों से बने हैं, जो काफ़ी उपजाऊ होते हैं। ये जो जलोढ़ मिट्टी होती है वो काफ़ी उपजाऊ होती है, जिसमें आसानी से वो कृषि की जा सकती है। गंगा के मैदान की दक्षिणी उच्च भूमि अत्यधिक विच्छेदित और विषम विंध्य पर्वतमाला का एक भाग है, जो सामान्यतः दक्षिण पूर्व की ओर उठती चली जाती है। यहाँ ऊंचाई कहीं कहीं 305 से भी अधिक है। तो इस वाले एरिया में यहाँ पर उतनी पानी की सुविधाएं नहीं है। हिमालय पर्वत से निकलने वाली नदियाँ अगर बात करें तो गंगा के मैदानी भाग से निकलने वाली नदियाँ, दक्षिण पठार से निकलने वाली नदियाँ अगर देखें बे, बेतवा, केन, चंबल आदि प्रमुख हैं। ये तीनों नदियों की बात करी गई, ये इस तरीके की नदियां हैं।
अन्य नदी तंत्र हम आपको पूरा पढ़ाएंगे कि किस तरीके से यूपी में नदियों का फैलाव है, उन सभी को एक अलग ही चैप्टर में पूरी तरीके से समझेंगे। यहाँ पर आप सिर्फ एक भौगोलिक स्थिति के साथ साथ जो भी पॉइंट्स इंपॉर्टेंट हैं उनको देख रहे हैं। अन्य नदियों की अगर बात करें तो गंगा, यमुना, बेतवा, केन, चंबल, घाघरा, गोमती, सोन आदि हैं। इन सभी नदियों के कई बार सोर्स पूछ लेता है कहाँ से निकलती हैं और एग्जाम में ये सब पूछे जाते हैं, इसीलिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है और पूरा इंपॉर्टेंट चैप्टर है एक तरीके का, इसको हम अलग से डिस्कस करेंगे। उत्तर प्रदेश में देखिए झीलें बहुत कम हैं। यहाँ की अधिकांश झीलें कुमाऊं क्षेत्र में हैं, जो कि प्रमुखतः भूगर्भीय शक्तियों के द्वारा भूमि के धरातल में परिवर्तन हो जाने के कारण परिणाम स्वरूप निर्मित हुई थी। अब ये क्षेत्र कुमाऊं क्षेत्र वगैरह सब कहाँ चले गए, अब ये उत्तरांचल का हिस्सा हो गए। बाहर यूपी में झीलें बहुत ही कम हैं। अगर यहाँ की मृदा की बात करें, सॉइल कैसी है, उत्तर प्रदेश के क्षेत्रफल का लगभग दो तिहाई भाग गंगा तंत्र की धीमी गति से बहने वाली नदियों के द्वारा लाई गई जलोढ़ मिट्टी की ही गहरी परत से ढका हुआ है। अत्यधिक उपजाऊ यह जलोढ़ मिट्टी जिसे एलुवाई एलुवियम कहते हैं, कहीं रेतीली है तो कहीं चिकनी दोमट जिसे स्मूथ लॉन राज्य कहीं पर है इस तरीके की। राज्य के दक्षिणी भाग की मिट्टी सामान्यतः मिश्रित लाल और काली या फिर लाल से लेकर पीली है। मिट्टियां भी कई बार बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है या इंपॉर्टेंट एक तरीके का चैप्टर है, मिट्टियों से भी क्वेश्चंस हमेशा आते हैं, उसको भी हम एक अलग पार्ट में पूरा डिस्कस करेंगे। राज्य के पश्चिमोत्तर क्षेत्र में मृदा कंकरीली से लेकर उर्वरक दोमट तक है, जो महीन रेत और ह्यूमस मिश्रित है, जिसके कारण कुछ क्षेत्रों में घने जंगल भी हैं। अगर यहाँ के वन्य जीव संरक्षण के लिए बात करें तो वन्य जीवन के संरक्षण के लिए सरकार ने चंद्रप्रभा वन्य जीव अभ्यारण्य, क्या है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चंद्रप्रभा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और दुधवा अभ्यारण्य जैसे दुधवा सेंचुरी सहित कई अभ्यारण्य को स्थापित किया हुआ है। उत्तर प्रदेश उत्तर भारत का एक राज्य है। यह लगभग 20 करोड़ से अधिक निवासियों के साथ यह भारत में सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य है। अलग से आपको हम बताएंगे पूरा कि भारत की जनसंख्या के रिस्पेक्ट में यूपी की जनसंख्या क्या है, अलग से पूरा चैप्टर डिस्कस करेंगे आपके साथ। लेकिन अभी फिलहाल हम ये जान लेते हैं कि सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य है और कितनी लगभग जनसंख्या है, 20 करोड़ के लगभग इसकी जनसंख्या है, उससे भी अधिक। और साथ ही दुनिया में सबसे अधिक जनसंख्या वाले देश उपखंड है। 1 अप्रैल 1937 को ब्रिटिश शासन के दौरान संयुक्त प्रांत आगरा व अवध के रूप में स्थापित किया गया था। किस किस के रूप में? संयुक्त प्रांत और आगरा अवध के रूप में। कई बार पूछा जाता है एग्जाम में। ब्रिटिश शासन काल में इसे यूनाइटेड प्रोविंस कहा जाता था, जो कि 1950 में बदलकर उत्तर प्रदेश हो गया। लेकिन अगर आज भी आप इसका शॉर्ट फॉर्म देखेंगे तो यूपी ही रहेगा, तो इसका ये वाला नाम अपरिवर्तित ही रहा एक तरीके से। राज्य की प्रशासनिक व विधायी राजधानी कौन सी है? लखनऊ है। और न्यायिक राजधानी की अगर बात करते हैं तो कौन सी है? प्रयागराज है, क्योंकि हाई कोर्ट कहाँ है? इलाहाबाद में है।
इलाहाबाद का ही नाम बदलकर प्रयागराज है। और प्रशासनिक कारणों से इसे 18 मंडलों और 75 जिलों में विभाजित किया गया है। 9 नवंबर 2000 को एक नया राज्य उत्तराखंड राज्य हिमालयी पहाड़ क्षेत्र में बनाया गया था। अलग से बना दिया गया था एक राज्य उत्तराखंड। राज्य के उत्तर में उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश। अब देखते हैं इनकी स्थिति। उत्तर में क्या है? उत्तराखंड है। पश्चिम में हिमाचल प्रदेश है। सॉरी, राज्य में उत्तर में क्या है? उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश है। पश्चिम में हरियाणा है, दिल्ली तथा राजस्थान है। और दक्षिण में अगर बात करें तो मध्य प्रदेश तथा छत्तीसगढ़ है। और पूर्व में अगर बात करते हैं तो बिहार तथा झारखंड है। इसके अलावा राज्य की पूर्वोत्तर दिशा में नेपाल देश है। तो मैंने आपको पहले ही पूरा मैप में बता दिया है ये सारी चीज़ें, तो आपको आसानी से शायद समझ आ रही होगी। जनसंख्या के बारे में अगर बात कर लें तो विश्व में केवल चार राष्ट्र, चीन, स्वयं भारत, संयुक्त राज्य अमेरिका, इंडोनेशिया की जनसंख्या उत्तर प्रदेश की जनसंख्या से अधिक है। अब देखते हैं, जबकि अगर ब्राज़ील की बात करें तो ब्राज़ील की जनसंख्या के बराबर लगभग जनसंख्या है, किसी देश की जनसंख्या के बराबर लगभग यूपी की जनसंख्या है। राज्य का पुनर्गठन 1 नवंबर 1956 को हुआ था। अभी आपको ये पॉइंट दिखा देते हैं, बाद में पूरा हम आपको मैप में बताएंगे। सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा है? लखीमपुर खीरी है। न्यूनतम क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा है? संत रविदास नगर है। जनसंख्या की अगर बात करें तो मैं बता चुकी हूँ, देश में प्रथम स्थान है, लगभग 20 करोड़ के है। सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? इलाहाबाद है। न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? महोबा है। राज्य का सर्वोच्च शिखर कौन सा है? असमोत है। पूछा जाता है एग्जाम में, इंपॉर्टेंट है। नेपाल से सटे हुए जिलों की संख्या मैं आपको बता चुकी हूँ, सात है। महाराजगंज, सिद्धार्थनगर, बलरामपुर, बहराइच, लखीमपुर खीरी, श्रावस्ती और पीलीभीत। दिल्ली से लगे जिलों की संख्या दो है, गाजियाबाद और गौतम बुद्ध नगर। हरियाणा और उत्तर प्रदेश की सीमा पर बहने वाली नदी कौन सी है? यमुना है। ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। राजस्थान से लगे जिले की बात करें तो कौन से हैं? मथुरा और आगरा है। मध्य प्रदेश से लगे जिलों की संख्या की बात करें, सबसे लंबी सीमा रेखा इसी के साथ बनाता है। तो ये भी एक तरीके का पॉइंट है कि उत्तर प्रदेश अपसे अपनी सबसे लंबी सीमा रेखा किसके साथ साझा करता है, तो आपको पता होना चाहिए मध्य प्रदेश के साथ। और सबसे छोटी किसके साथ करता है? हिमाचल के साथ। बहुत छोटा सा टच करता है हिमाचल। सर्वाधिक राज्यों से सीमा बनाने वाला जिला कौन सा है? सोनभद्र है। इन सभी को भी हम मैप में आपको दिखाते हैं। चार राज्यों से सीमा साझा करता है। इसके बाद है सहारनपुर, जो तीन राज्यों से करता है। झारखंड तथा छत्तीसगढ़ से सीमा बनाने वाला जिला केवल एक है, सोनभद्र है। अब चलते हैं आपको मैप की तरफ लेकर और मैप में आपको एक एक चीज़ों को समझाते हैं ताकि आपको एकदम से क्लियर हो जाए सारी चीज़ें। देखिए, अब यहाँ पर आ गए, मैंने आपको नेपाल के बारे में पूरा बता ही दिया था कि कौन कौन से ज़िले बाउंड्रीज को साझा करते हैं। उत्तराखंड में देख लेते हैं। उत्तराखंड में बात करें, पीलीभीत हो गया, बरेली हो गया, ये रामपुर हो गया, मुरादाबाद हो गया, बिजनौर हो गया और ये मुजफ्फरनगर हो गया और ये सहारनपुर हो गया। तो कितने राज्य हो गए, कितने ज़िले हो गए? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। उत्तराखंड से सात ज़िले साझा करता है।
नेपाल से भी सात जिले साझा करता है। अब अगर अगले पॉइंट पर आए, हिमाचल से कितने साझा करता है? जैसा कि आप सिर्फ देख पा रहे हैं, हिमाचल से केवल सहारनपुर टच कर रहा है, तो एक ही जिला टच कर रहा है किससे? हिमाचल से। वो भी बिल्कुल छोटी सी बाउंड्री है, आपको दिख रहा था ना, मैंने बताया था, बहुत छोटी सी बाउंड्री टच कर रहा है इससे। हरियाणा की बात कर लेते हैं तो हरियाणा में सहारनपुर है, शामली है, बागपत है और उसके बाद गाजियाबाद है और कौन सा है, ग्रेटर नोएडा है, गौतम बुद्ध नगर है, ये चीज़ आप देख पा रहे हैं, और ये अलीगढ़ है। तो ये पॉइंट, ये यहाँ से अपनी बाउंड्री को साझा कर रहा है। अब अगर मैं बात करूँ राजस्थान की, तो राजस्थान में देखते हैं कौन-कौन से ज़िले साझे हो रहे हैं। राजस्थान में हो रहे हैं ज़िले साझे, मथुरा हो रहा है और आगरा हो रहा है। मध्य प्रदेश की बात करते हैं, सबसे लंबी बाउंड्री इसी के साथ बनाता है, तो ध्यान से ज़रा देखिएगा कितने ज़िले हैं इसमें। देखिए ये आगरा से साझा कर रहा है, ये इटावा है और ये है जालौन और ये झांसी, इसके बाद ललितपुर, फिर इसके बाद महोबा और ये है बांदा, ये है चित्रकूट और ये है प्रयागराज, ये है मिर्ज़ापुर और ये क्या है, सोनभद्र। सोनभद्र की सिचुएशन आपको दिख रही है ना मैप में, ये वाली सिचुएशन किसकी है, सोनभद्र की है। अब आप देख सकते हैं कि सबसे ज़्यादा ज़िले किससे टच कर रहे हैं, मध्य प्रदेश से ही टच कर रहे हैं। छत्तीसगढ़ से केवल एक ही कर रहा है सोनभद्र, और झारखंड से भी केवल एक ही कर रहा है सोनभद्र। अब अगर देखेंगे बिहार से, चलिए देख लेते हैं। बिहार की अगर बात करें तो बिहार में कौन-कौन से हैं, चंदौली है, गाजीपुर है और बलिया है। बलिया के बारे में सबसे महत्वपूर्ण फैक्ट एक है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है, सबसे पूर्वी जिला कौन सा है यूपी का, तो कौन सा है, बलिया है। कौन सा है, बलिया है। और अगर अभी बिहार की बाउंड्रीज और भी हैं तो देखते हैं यहाँ पे, ये दियोरिया ये भी है, और कौन सी बाउंड्री है, ये मुरेंद्रा, ये कुशीनगर। तो यहाँ पर आपने देखा कि बिहार के ये भी बाउंड्री साझा कर रहा है महाराजगंज से थोड़ी सी, तो बिहार भी कितने, बिहार में भी लगभग कितने जिलों से, लगभग सात जिलों से यहाँ पर भी बाउंड्री साझा कर रहा है। तो ये चीज़ें आपको बाउंड्री के हिसाब से चीज़ें समझ में आ गई मैप में, मैंने आपको बताई कि किस तरीके से। अब अगर आपसे बात करी जाए कि सबसे ज़्यादा जो क्षेत्रफल है किस ज़िले का है, अगर आप मैप में अपने आप से भी देख पा रहे हैं तो देखिएगा, ये दिख रहा है लखीमपुर खीरी का सबसे बड़ा क्षेत्रफल किसका है, लखीमपुर, सबसे बड़ा जिला यही है लखीमपुर खीरी। और अगर बात करी जाए कि सब जो ये तो बता दिया मैंने आपको सबसे बड़े के बारे में, और सबसे छोटा अगर आप देखेंगे ये वाला एरिया संत नगर, ये कौन सा है, ये वाला सबसे छोटा जिला है। सबसे पूर्वी मैं आपको बता चुकी हूँ बलिया है। और सबसे पश्चिमी की अगर बात करते हैं, जब आप एक लाइन खींचेंगे यहाँ से और देखेंगे तो शामली ही एक ऐसा जिला है जो सबसे पश्चिमी में है, शामली। अगर आप यहाँ से एक लाइन ड्रॉ करते हैं और देखते हैं कैसे डिवीजन होता है, ऐसे ही तो होता है पूर्वी पश्चिमी और इन सब चीज़ों का, तो शामली सबसे पश्चिमी जिला है जो कि 2012 में इसका नाम बदल के रखा गया था।
तो शामली जिला इससे बनाया गया था और ये पश्चिम पश्चिम में है। तो ये इतने जो ज़िले हैं ये सभी के सभी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं और एग्जाम में कई बार पूछे जाते हैं। मुजफ्फरनगर को काट कर इसे बनाया गया था। अगर सबसे पूर्वी की और पश्चिमी की बात हो गई, अब हम बात कर लेते हैं सबसे उत्तरी और दक्षिणी। तो उत्तरी आपको दिख रहा है सहारनपुर है, और सबसे दक्षिणी कौन सा है? दक्षिणी अगर आप देखेंगे तो सोनभद्र है। कौन सा है? सोनभद्र। ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी मुझे लगता है, क्योंकि एग्जाम में कई बार पूछे जाते हैं और बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है। अगर इसके विस्तार की बात करें, उत्तर से दक्षिण की अगर विस्तार की बात करते हैं तो 240 के लगभग 240 है, और अगर पूरब से पश्चिम की बात करते हैं यूपी के पूरे विस्तार की, तो ये 640 है। ये देखिए, ये सारे पॉइंट्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं, एग्जाम में पूछे जाते हैं यहाँ से क्वेश्चंस। अगर आप इन क्वेश्चंस को नहीं कर पाएंगे तो आप फालतू में ही अपने एक दो नंबर गंवा देंगे, इसलिए इन क्वेश्चंस को ध्यान से समझना बहुत ज़रूरी है। और बाकी पॉइंट्स जो भी मुझे इंपॉर्टेंट लगे मैंने आपके साथ डिस्कस कर लिए हैं। अगर आपको कुछ और इंपॉर्टेंट लगता है तो आप कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं और बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों, बाय बाय। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना। Bye bye.